यह जो पानी पे लागेगा शुर्चा गिट हो जाएंगे और अटोमेडिक ओफ हो जाएंगे यह देखिये क्ट्रीब ता खática थेखिये हरे लोड़िक विल ओलिकिंटे। क्ट्रीब छोगो बस्तों झा अल्य। मैले स्टेल टोमेडिक पार बस्ånd हो जोञे यह थेखिर चानल, absolutely fine तो आई ये शुरू करते हैं आज का वीडियो आज का वीडियो में आप लोगों को एक अच्छा चीज दिखाने जा रहा हूँ जो आप लोगों को बहुत फैदा मौन्द हर सकता है कि इस वीडियो में मैं आप लोगों को सिखाऊं कर एक चूटा सा प्रोजेप्ट जिसको आप 10th 12th ITI डिप्लोमा लेवल में आप यूज कर सकते हो क्योंकि आप लोगों को पता ही है, सब को पता है कि Final Year में एक प्रोजेक्ट दिखाना पड़ता है हम Electrical के बच्चे हैं और हमें भी प्रोजेक्ट दिखाना पड़ रहा है परोजेक्ट बनाने के लिए हमें दिया गया है और एक एक प्रोजेक्ट में चार उपका ग्रूप बनाया गया है 44 बच्चे एक प्रोजेक्ट दिखाएंगे वेगलाजों वैसे वाकि जितना ग्रूप है, सबी ने प्रोजेट बनाया हमारे साथ सबी ने प्रोजेक्ट बनाया करीद भी लिया तो मेहница पर ताया बहुत मेह पड़ते है च्टा च्टा प्रोजेक्ट बनातें 2,500 ताइख tandem 2,500 तुक लेते है consultant हम लोगों ने सुझा कि कुछ जुगाड कर लेंगे और कुछ ऐसा बनाएंगे खुद ही बनाएंगे देखने में बहुत एक्सपेंसिल लागेगा बहुत अच्छा लाएगा और पैसा बहुत कम खर्चा होगा सब बच्चे तो यही जाते कि पैसा कम खर्चा करें कि कुछ अच्छा चीज बनाया जाए तो हम लोगों का जो कंसेप्ट है वह वाटर लेवल इंडिकर्टर वाटर लेवल कंट्रोलर का कंसेप्ट है लेकिन हमने उसको शॉफ दिया बहुत बड़ा बना दिया और इसके है और फीजिक्स में तो काम आते है आपको पता है फीजिक्स पूरा इलिप्टिवल का उपर डिबेंट है इस वीडियो कर इसकेप ना करके आप लोग पूरा दिखिएगा क्योंकि मैं बताओंगा मैं पूरा कॉंसेप्ट को दिखाओंगा आप लोगों को क्या कि हमने यू पूरा प्रजक्त का तो यह यह है यह चोड़ा से सर्केट है जो इलीक्टोनिक सर्केट है कूछ स्ट में एक रईय है यह लगा हुआ है यह यह स्ट्ट डाउन ठांस्फोरमर रहे तागी हमने स्ट्ट्ट डॉटिस को हमने स्ट्ट्एवन करके 12 relies बोलिटेश तक किया दो LED भी लगा हुआ है जो switch भी है manually भी control कर सकते है और automatic भी control होता है यह switch है और cap sitter भी लगा हुआ है और यह relay है तो relay का बहुत बड़ा rule है इसमें कि जहाँ पर automatic का जो काम आता है relay करता है कि यह एक short circuit है यहाँ पर जो concept है यह short circuit का concept है यह जो है यह दो wire है जो यह यहाँ पर जब पानी लगेंगे दोनों wire में जो पानी लगेंगे तो circuit short हो जाएंगे तो circuit short हने के बाद यह जो relay है वो circuit को cut off कर देगा तो relay का काम आपको पता ही यह relay क्या करता है circuit को अगर किसी जगा बेfault आए तो इसको detect करता है या उसको indicate करता है या off भी करता है कभी कभी on off देसा भी काम कर लेता है तो जब circuit short हो जाएंगे circuit short circuit हो जाएंगे तब यह relay automatic cut off कर देगा हमारा circuit को तो एक sound भी आता है चट कर के ऐसा और इसमें हमने load लगा दिया है यह load था घर है तो यह water tank है और इसका नीचे यह आप toilet washroom कुछ भी मान सकते हो मान लीजी आभी मेरा tank पर पानी कम है यह देखिए यह पानी का उपर है और अभी दक circuit short circuit नहीं हुआ है और यहाँ पर light जल रहा है जब तक इस पर short circuit ना हो जाए यह देखिए short circuit होंगे यह जब पानी पर लागी का short circuit हो जाएंगे और automatic off हो जाएंगे यह देखिए automatic off हो जाएंगे तो यह है हमारा main circuit जो की water level को जब water tank full हो जाता है full होने का बाद पानी गिरने का chances है पानी वेस्ट होने का chances है तो इसको हम control करते हैं उसको हम automatic control करते था की लोग आके manually off करना ना पड़े खुद off हो जाता है automatic motor off हो जाएंगे तो आप देखिए यह light नहीं जल रहा है अब मैं on करूंगा तो जल जाएंगे यह देखिए आप जल रहा है और जब पानी पर लग जाएंगे यह circuit short circuit हो जाएंगे तो off हो जाता है यह देखिए off हो जाएंगे तो यह circuit यह simple circuit है जो हमारा syllabus में था तो इसके बारे में आपको YouTube में भी बिल जाएगा Google में भी बिल जाएगा आपको यह circuit बना सकते हो easily में इसके बारे में explain नहीं कर रहा हो कोई काम तो नहीं है ऐसी लेकिन यह स्विप देखने में अच्छा लगे है मतलब एक प्रोजेक्ट है उसको एक शौफ करने के लिए हमने बनाया तो यह ब्रीज भी बना दिया और ब्रीज बना दिया उसको उपर अप जा सकते हो और यह हमने एक रस्ता बनाया यह सब सब कलरिंग करके बनाया और बागी सब यह है कि हम लोगों का यह बनाने का मकसद यह है कि कुछ वैसे तो सीखने के इतना ज्यादा कुछ नहीं है यह एक चोटा सा सर्किट है simple का circuit है वैसे तो बनाने के लिए बहुत कुछ है बहुत कुछ बना सकते हैं लेकिन हम लोगों को लगए कि अभी time भी बहुत कम है और बहुत कम पैसा minimum से minimum पैसा खड़चा करके यह बनाना है तो अगर आप यह पुरा आप खुद बनाएंगे तो 100-100 रुपया में यह circuit बन जा है यह जो रिलेयर 20-25 रुपीस में आता है यह बागी के अपसीटर यह 2-4 रुपय में आ जाता है वाकी एक PCB बोर्ड है और यह लेने का कई जरूरत नहीं है यह अगर यह दुनों वैर अब पानी का अंदर ऐसे डाल के रख देंगे तो शोट सागिट हो जाएंगे जब शो रहे है इलेक्टिकल का काम बहुत है कि यह जहां यहां पे 40-50 लगा हुआ है तो सब लड जल रहा है भी काम भी कर रहे है और सबका वैर भी अंदर है और एक चीज़ बता रहा हूँ जो एलेडिस जो है यह तो डीस आप लूग यह न्यूटिस कर रहे होंगे कि यह तो हमने जो में सप्लाइडिया यहां से एसी 120 इसकश चल गिया एलेडिस के साथ चल गया एलेडिस तो कम बोल्ट में चलता है एलेडिस डीस डीस में चलता है यह तैसी एलेडिस नहीं है DC में स्कित 9 से 12 वोल्ट से चलता है लेटीज तो हमने वहापे वो कर दिया कि एक एडप्टर लगा दिया अब देख सकते हैं इस गर का अंदर काफी सारे मेटरियल है इस गर का अंदर बहुत चीज़े है वैर भी है और वो एडप्टर है जो एडप्टर 220 वोल्ट से स्टेप डाउन करके डायरेक्ट 12 वोल्ट DC दे देता है तो में एक ही सप्लाई लिया हमने बाहर से एक ही सप्लाई लिया और उसका अंदर एडप्टर के लिए एक सर्किट बना दिया जो DC में काम करेगा और इसके लिए दूसरा बना दिया, दो सोच लगा दिया, एक यह LED का है, और यह हमारा मोटर का, जो मोटर ओन अफ करेंगे यह, तो यह चीज़ है, आप लोग बना सकते हो, आसान सा है, और अच्छा नमबर मिल जाएंगे अगर प्रोजेक्ट बना लेंगे यह, क्योंकि जो ह आप लोग यह effort कर सकते हो, या नहीं कर सकते हो, आप लोग ज़रूर नीचे comment box के रताइएगा, और like, share, comment ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि मुझे बहुत motivate मिलेगा, और मैं ऐसा वीडियो और अच्छा अच्छा वीडियो बनाते रहूँगा, आप लोगों के लिए, ब्लोग जुर आपारा odpow दोर मैं बवंकि कर सकते हो, और भेडियों प्रσιों के बाहूँगा, मैं वीडियों कर दोफ McDonald's, य्यूरूर्चा वेडियों का हम वेडियों inexpensive और और तक्म मैं आपार은 कäre में वीडियों में भ用 कार्णाष सकते हitution है, मैं वीडियां और के लोग लोगा, 오래 oceans